श्राइब चाहिए इन्डा का माक्स चाहिए लेकिन मैं पूरा अंडा नहीं चाहिए, अंडे के सपाथी के दो चमद Só अंडा कोई सा भी आप इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि मुझे पता है कुछ लोग ये भी पूचेंगे कि अंडा देशी चल सकता है तो अंडा देशी भी चल जाएगा अंच्छन की बात नहीं अच्छा जी दो चमच में अंडेकी से पाइदे के लेली आप इसमें बाकी चीज़े आट करने वाली जरत तवज्जो से देखेगा सबसे पहले मैदा है आप मुल्टानी मटी भी इस्तमाल कर सकते हैं आपने तकरीबन एक चमच इसमें मैदे का डालना है या आप चितना ज्य अगर सूथ नहीं करता वो इसको ना डालें लेकिन अगर डालने तो आपका रिजल्ट जो है वो पहड़ जाएगा आथा टी स्पून सिरफ ज्यादा शायद नहीं डालेंगे इसमें तीन चीज़े हो गए चोथे नमबर पार इसमें मैद करूंगी बेकिंग सोडा खाने वा अगर चाय वाला चमच इसमें निकल आथा टी स्पून या नि तो आपने इसमें एड करने तमाम चीज़ें जब आप इसमें शामिल करेंगे तो आप देखेंगे कि यह ब्लीच की तरह पूंदना शुरू हो जाएगे इस तरह से ब्लीच क्रीम फूल की फॉर्म ती शकल में इसी तरह से ब्लीच पी हमारी होममेड ब्लीच बनेगी फिर उसके बाद आपको बताते हैं आपने इसको फूरी अप्लाइड नहीं करना जासे आपने इसको अपने इसको अप्छी तरह से मिक्स करने ताकि यह एक जान हो जाएगे बिल्कुल फॉर्म की शकल में आगया इसको फिरियर नहीं आएगी अगर आप इस तरह से प्लाइ करें तो आप इसको के दोसर्टीम कोट उप्लाइ करें इसको अप्लाइ हो जाने के बाद तो आपको आगा चलके बताते हैं कि आपनी सको इसको किस तरह से अप्लाइगा जान डाने के दिश Rise Up 1-2 When I will apply this one, this one more time for a अगर तो अगर तो आप इसमें कुछ चीज मिला कि इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं तो एक लियर गाफिए एक लियर को ही 25 नेट अगर आप इस तरह से अपलाई करेंगे तो आप इसको एक लियर को 10 नेट लगा रहने देंगे ड्राय हो जाएगा तो उसके बाद आप इसके कोड़ उस्टी लियर और अपलाई करेंगे तो आप मैं आपको करके दिखा दियू इसको आपने अगर 1 अगर 1 पी स्पून बैकिंग सोडा इसमें डाला है तो आप इस आप डी चेरे पे अपलाई कर सकते हैं गरकन पर करें विसम की किसी अचे पर भी कर सकते हैं तो इसको ट्राय हो जाने ने जब तक मैं मैं इसको अपलाई करते हूं मेरे नए दोस्त तो पहली ताफा वीडियो को देख रहें और रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे सुरग बटन अगर जिसके उपर सब्सक्राइब लिक होगा उसको क्लिक करें उसके साथ एक वैलिका बटन बनेगा उस गंटी पे क्लिक करना नहीं बूलना आपके इससे आपको जैसे में नए वीडियो अपलोड करूँगी इसको पोरी नोटिप्टेशन मिल जाएगा इसको ड्राय होने के लि उसके उपर मैंने एक लेयर कुछ से और अपलाई कर ले थी तो यह दो लेयर है मेरे हाथ के उपर जाएगा और आप देख रहे हैं कि दुसरी लेयर जल्दी ड्राय हो जाती पहली लेयर को ट्रायर में पर टाइम लगते हैं आपके आपके जो लार्ज ओकन पोस्त यानि अगर आपके चेरे पर आपके लोग पार जाएगा ने रहा है पिच शेयजग को अभड़ जाएंगे सित इसे आपके पुछ सिरमा कोई शायग गाएगी मैयनिक आपको बताने के लिए इसके अब ठर्ड अपलाई करके दिखाये मत्रत के वह लेयर कपी हो गई आपकी सкиन प पर फगौश कर लेने के बाद रिजल्ट आपके सामने है कि मेरा सेकेंड एंड देख लीजिए इन दोनों में काफिस ज्यादा फरक्या अगर आप गवर से देखें तो लेफ्ट एंड मेरा काफिस नजर आ रहा है और काफिस पेर है और काफिस प्राइट के निसपर अब अब काफिस प्राइट आपके स्किन पे गलुआएगा चेरे पर अप्लाई करें चेरे पर इसी तरह का गलुआएगा अब की लास्ट में मेरे पाथ सुपिंग लोशन मैं तकरीपन आप लोगों को बता चीपिए यूंग की इसका मेरा कुई खास कनेक्शन है तो जिन लो इससे एचीध नहीं होती, फॉर्यझ नहीं होती, इससे खास नहीं होती, तो या किसी किसम की जलन मैं सूस नहीं होती है अर सा अब एक तेड मिनिट इसका मसाज करें उनकर छोड़ें गया थैड भी तुर। तो आपने अगर 10 तेन या 15 दिन रेगुलर ली कर लिया तो मेरा ख्याल है कि उसके बाद आपको किसी भी वाइटिंग टिप वाइटिंग मास्क या प्रिंग की ज़रूरत नहीं पड़े कि लेखे आपने गेनी के एक दफार रिजल्ट आगया तो इसको छोड़के कुछ ना क अदेड़ी डस्त और किचन में हम काम करता है तो लेखे कि ऑपकर बात कनी पर्मेनेंट वाइटिंग की लाने पिटीन के लिए जो इसको पर्मानेंट वाइटिंग क्याते हैं नहीं कि आपको फिर खास टेंशन ही लेनी पड़ इसको वाइट एंड प्रिएक करने के लिए अगर आगर उसकी केर करेंगे। अगर एक दफार रिडाइट मिल गया और छोड़ दिया तो आपके एक पप्र पहन देने के बाद उसको एक साल वाशी नहीं करेंगे। भुजार सी बहुता गंदा तू हो गई। अमीद करते हैं साधा सी मसाल से भी आपको समझ में आगया होगा तो इसे आज का लेसन मत समझियेगा क्योंकि यह लेसन नहीं था लेसन की तरफ हम आप जाएंगे आज के लेसन में आपको यह कहना चाहेंगे कि अपनी जुबान को सलाम करने का आदी बना लो इससे तोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं और यह अखीकत है हम लोग मतलब आप यह इंगा तो सलाम करने में हमें इतनी मेहने से विडियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे दूनेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस बैल के आइकन को प्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाद वीजियो आप तक पहुंच दूनिए